यहाँ का ये नज़ारा देखो कितना सुंदर लग रहा है। ये देखो भाई, अब ये जो बर्फ़ है ना ये कम पड़ गई, पहले बहुत ज़्यादा बर्फ़ थी। जो पहाड़ दिख रहे हैं एकदम भाई सफ़ेद सफ़ेद दिखते थे, अब ये देखो पूरी जो है बर्फ़ कम पड़ चुकी है। और ये देखिए ये जो पहाड़ है ना इसमें पूरी बर्फ़ जमी थी, अब ये सब जो है बर्फ़ एकदम कम हो गया है, एकदम बर्फ़ बची ही नहीं है। ये देखो भाई, जैसे ही भीमशिला से नीचे उतरोगे ये देखो इधर बाबा लोग बैठे हैं और इस तरफ भी बैठे हैं यहाँ पर। ये देखो भाई, और ये देखो बाबा अपना जो है डमरू बजा रहे हैं। ये देखो भाई, ये जो लाइन लगी है VIP line लगी, यहाँ से VIP दर्शन होते हैं इधर से। और जिसको अगर VIP दर्शन करना है तो विशेष पूजा कार्यालय जो है तो यहाँ पर आकर के अपना पर्ची कटाइए और इधर से जो है लाइन लग जाती है। रात में भी VIP दर्शन चलते हैं भाई।
गाइस आप सबका नए ब्लॉग में फिर से स्वागत है। तो भाई जो है अभी 5 दिनों से हमारे वीडियो नहीं आ पा रहे थे कि हम जब केदारनाथ में थे तो वहाँ पे जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था। हमने सोचा कि आप लोगों को बातें करके और बताते हैं कि वहाँ पे क्या हो गया था, पर पूरी बात तो अभी नहीं बता सकते हैं, आप समझ सकते हो। तो वहाँ पे जब हम रोज़ वीडियो बनाते थे तो कुछ होटल वाले थे तो उनकी वजह से जो है दिक्कत आ गई थी, तो उन्होंने शिकायत कर दिया था, तो जिससे कि पता नहीं उनको क्या दिक्कत होती थी कि हम वीडियो बनाते हैं, जो भी कुछ हो तो भी पूरा हम साफ तरीके से वो बात नहीं बता सकते हैं। अभी कभी टाइम मिलेगा तो वहाँ पे पूरी सिचुएशन क्या हुआ है उसका हमारे पास वीडियो भी है, तो कभी जब होगा तो हम ज़रूर दिखाएंगे और बताएंगे कि वहाँ पे क्या क्या हुआ था। तो अभी जो है भाई अब से जो है रोज़ वीडियो आएंगे एक दिन के बाद से, और यही कोशिश करेंगे कि रेगुलर वीडियो आए। अगर आप यहाँ से केदारनाथ जा रहे हो तो गौरीकुंड होकर के जाना, गौरीकुंड होके जाते ही हैं सब लोग, तो गौरीकुंड में गर्म पानी है तो वहाँ पे नहा के जाइए, और वहाँ का काफ़ी ज़्यादा गर्म पानी रहता है पूरा, तो उसमें नहाइए और फिर वहाँ से जाइए। अगर आप वहाँ पे थक जाते हो और रात हो जाती है और नहीं एक बार में केदारनाथ पूरा ट्रैक कंप्लीट कर पाते हो, तो उसके लिए बीच बीच में जो है बेस कैंप बने हैं, तो आप उस बेस कैंप में रुक जाइए, जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी। फिर अपना दूसरा दिन उठ के और आराम से केदार बाबा के जो है दर्शन कर सकते हो। तो भाई ऐसा कुछ है। तो भाई इस समय जो है केदारनाथ में जो है बारिश हो रही है, बारिश की वजह से जो है थोड़ा सा जो है दिक्कत हो जाती है यात्रा करने में। अगर आप यात्रा करते हो तो बेस कैंप में आप रुक जाइए, बीच बीच में हर जगह बने हैं, और बर्फ़बारी भी हो जाती है। पहले तो अब थोड़ा सा जो है बर्फ़बारी कम होती है, पर बारिश ज़्यादा हो रही है, तो इससे जो है भीड़ ज़्यादा हो जाती है तो यात्रियों को ज़्यादा समस्याएं हो जाती हैं। तो भाई और आप लोग यात्रा कर रहे हो तो आराम से यात्रा करिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा करे तो भाई लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, और कमेंट में ये ज़रूर बताना कि हम अगली यात्रा कहाँ की करें कि।